हलो दोस्तों मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टेकवानी और लेके आया हूँ एक फ्रेश एपिसोड आज रियल मी 3 प्रो के बारे में और अगर आप यह कह रहा है संदी भाई जब सब लोगों ने खिचडी बना दी है जब सब लोगों ने इसके स्पेसिफिक के बारे में बता दिया है लाँच डेट के बारे में बता दिया तो आप क्या नया लेके आ रहे हो तो मेरे भाई मैं रूमर्ड नहीं लेके आ रहा हू लेकिन specification अभी तक किसी ने confirm नहीं बताई है तो इस वीडियो को बिल्कुल end तक देखेगा मैं आपको बताने वाला हूँ सभी specification price के साथ launch date 20 April बताई है और 20 April को एक और phone launch होगा realme series के अंदर वो होगा कौन सा इस वीडियो के end तक बताऊँगा और एक अफ़ते तक वीडियो क्यों नहीं डाल पाया था वो भी आपको बताने वाला हूँ तो बिल्कुल last तक वीडियो देखेगा तो सबसे पहले specification की बात करते हैं तो इसकंदर आपको मिलने वाला है 6.4 इंचिस का Full HD Plus का डिस्प्ले जो लोग ऐसा सोच रहे थे कि इसंदर आपको Super AMOLED या AMOLED डिस्प्ले मिलने वाला है या फिर in display fingerprint मिलने वाला है तो ऐसा नहीं है IPS display आपको देखने को मिलेगा जो कि Full HD Plus होगा जो fingerprint scanner है वो आपको पीछे की तरफ देखने को मिलने वाला है और glass या फिर metal की body नहीं मिलेगी आपको polycarbonate यानि की plastic की body देखने को मिलने वाली है जो कि काफी अच्छी होगी काफी सुन्दर होगी अगर आपने काफी सारी भी OPPO या विवो के जो phone देखे उसके तरह देखने को मिलने वाली है dual tone ये होगा दो color देखने को मिलेंगी हाला की gradient fusion नहीं होगी लेकिन काफी अच्छा लोग इसकंदर आपको देखने को मिलने वाला है अगर बात कर लेते हैं प्रोसेसर के वारे में तो इसकंदर आपको मिलने वाला है Qualcomm Snapdragon 710 का प्रोसेसर जो की 2.2 GHz की frequency पर चलेगा अच्छी बात ये है कि Realme ने इसको underclock नहीं किया है ये बिलकुल अपनी पूरी performance पर चलने वाला है नहीं कि 2.2 GHz की आपको पूरी performance देखने को मिलने वाली है और अगर बात करते है Redmi Note 7 Pro की तो उसकंदर आपको 675 का प्रोसेसर देखने को मिलता है जिसके नहीं आपको 2.1 GHz याने की 2 GHz की frequency आपको देखने को मिल जाती है जो लोग ये बात करते है कि 675 जो है बेटर है 710 से तो कुछ चीजों के अंदर बेटर भी हो सकता है कुछ जो करते हैं 7.0 भी बेटर हो सकता जैसे बात करता हूँ गर GPU की तो इसकंदर आपको Adreno का 616 का GPU देखने को मिलने वाला है जबकि 675 की अंदर आपको जो है 612 का GPU आपको देखने को मिलता है वहीं आपको 675 जो है 11 नेनोमेटर की टेकनोलोजी बनावा प्रोसेसर है जबकि जो 710 है वो 10 नेनोमेटर की टेकनोलोजी बनावा प्रोसेसर है अगर क्रेओ की अगर मैं बात करता हूँ फिक्वेंसी की तो वहाँ पर जो कोर्स है वो डेफिनिटली 675 के अंदर अच्छी पर्फोर्मेंस दे जाते है लेकिन काफी नेक तो नेक पर्फोर्मेंस है और अगर बात करते हैं फोर्टनाइट गेम की तो डेफिनिटली वो रियल मी 3 परो के अंदर चलने वाली है तो अगर आप अब जी का मज़ा ले रहे थे वो फोर्टनाइट का मज़ा भी लेना चाहते है तो रियल मी 3 प्रो इस दी चॉइस फॉर यू डेफिनिटली वहाँ पर ये एज लेकर चला जाता है बात कर लेते हैं अब कैमरे के अंदर सबसे अच्छी बात जो है इसके आपको और फ्रेंट की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर आपको जो यू सीरीज है रियल मी की तो 25 मेगा पिक्सल का आपको सेंसर जो है मिलने वाला है यानि कि 25 मेगा पिक्सल की सेल्फी आपको मिल सकती है जो की डेफिनिटली डेफिनिटली नोट 7 प्रो से अच्छी होने वाली है तो कैमरा कंपारिजन तो जैसी फोल लॉंच होगा डेफिनिटली हम करने वाले है बट सेल्फी के अंदर अभी रियल मी 3 प्रो जो है वो आगे जाता बहुत दिख रहा है बात कर लेता है बैटरी की चार्ज हो जाएगा 4000 mAh की बैटरी का होना साथ में VOOC 3.0 का सपोर्ट होना डेफिनिटली एक एज देता है कॉम्पुटीटर्स के मकाबले लेकिन जो चीज आपको थोड़ी अखर सकती है वो ये की Type-C का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर आपको USB 2.0 का सपोर्ट ही देखने को मिलने वाला है तो जो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इसके अंदर आपको Type-C जो है वो चार्जर देखने को मिलने वाला है या फिर Type-C पोर्ट आपको GB वाली storage का variant है वो आपको 12,999 रुपे का मिल सकता है जो की काफी कमाल धमाल price होगा definitely क्योंकि Redmi Note 7 Pro जो है वो 13,999 रुपे के अंदर मिलता है इसी range के अंदर बाकि दो variant आपको और देखने हो मिल सकते है 6 GB RAM और 64 GB storage वाला और 6 GB RAM और 128 GB storage वाला उसके price भी अप्रॉक्स यही ऐसा लगता है कि एक एक हजार रुपे कम होंगे जो Redmi Note 7 Pro के मकाबले 22 April को यह phone जो है launch हो रहा है साथ में launch हो सकता है U series का एक और phone आशा वीडियो खतम होने से पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं एक हफ़ते कहां पर था दोस्तों मेरे गले में बहुत ही जादा जोर की दर्द था और मतल़ इतना था कि मैं बोल भी नहीं पा रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि अगर शायद मुझे fever होता या मुझे cold होता तो डेफिनेटल वीडियो बना लेता लेकिन गले से मैं बहुत रहा रहा था और जब मैं डॉक्टर के पास ilaj कराने के ले गया, मैं अपना treatment के ले गया तो मैंने देखा कि लाइन में लगा के लोग खड़े हुए कि मेरे भी गले में दर्दे, मेरे भी गले में दर्दे तो अगर आपको भी, आपकी फैमिली में से भी किसी को भी पिछले एक अफते के अंदर गले का दर्जा, कोल्ड वगरा ऐसा कुछ चल रहा है बताने वाला हूँ और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर